इस तस्वीर को बहुत गौर से देखिए। पीछे आतंकी संगठन आईएस का काला झंडा है। काले कपड़ों में सामने खड़ा आतंकी उंगली से इशारा कर रहा है। उसके शरीर पर ग्रेनेड बंधे हुए हैं, सिर पर काला कपड़ा बांधे हुए है और तस्वीर के साथ लिखा है एहतिशाम बिलाल। जब इस आतंकी की तस्वीर सामने आई तो लोगों के होश उड़ गए। इस आतंकी के घर वाले हैरान रह गए क्योंकि उनका बेटा दिल्ली के पास ग्रेटर NOIDA की sharda university में रेडियोग्राफी की पढ़ाई कर रहा था। इसके बाद से ही घर वाले उसकी वापसी की गुहार लगा रहे थे। आतंकी एहतिशाम के घर वालों ने अपने बेटे से घर लौटने की अपील की। आखिरकार मां बाप की अपील का असर हुआ और आतंकी एहतिशाम बिलाल अपने घर लौट आया। लेकिन उसके घर लौटने के कुछ ही घंटे बाद पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया। इसके बाद इस घर में मातम का माहौल है। आतंकी एहतिशाम बिलाल की मां, बाप, उसकी बहन, हर किसी की आंखों में आंसू हैं। पिता कह रहे हैं जब वो वापस आया तो उसके मुंह से खून भी बह रहा था, लेकिन पुलिस उसे उठाकर ले गई।
यही 10-15 मिनट पहले एहतिशाम घर आया तो उसके बाद डीएसपी साहब जो है इधर ये राजा जुहैब साहब, तो उन्होंने पूरी रेड डाला तो एहतिशाम को पकड़ा। उसके मुंह से और पेशाब से खून आ रहा है। बोल रहे हैं इनको पहले इसको पुलिस में ले लिया, पुलिस लेकर इसको चेकअप कराओ, खून आ रहा है बहुत इसके मुंह से।
आपको बता दें, 4 अक्टूबर को ग्रेटर NOIDA की sharda university में स्थानीय छात्रों और अफगानी छात्रों के बीच मारपीट हुई थी। इस दौरान कुछ लोगों ने एहतिशाम को भी अफगानी समझकर पीट दिया था। इसके कुछ वक्त बाद वो गायब हो गया। शुरुआत में उसकी लोकेशन उत्तरी kashmir के सोपोर में मिली, बाद में दक्षिण kashmir के पुलवामा में, फिर आतंकी संगठन आईएस के झंडे के साथ उसकी तस्वीर आने के बाद हड़कंप मच गया। फिलहाल उसके घर लौटने के बाद अब वो पुलिस के कब्जे में है।